बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Second year accounting model paper के सॉल्यूशन की क्लास में यहाँ पे स्टार्ट करें और ये चैप्टर्स आपके पास सबसे पहले याद रखिएगा कि 10 चैप्टर्स हैं आपके सिलेबस के अंदर और 10 चैप्टर्स के अंदर number one accounting for non profit concern, accounting for incomplete record जिसको हम सिंगल एंट्री भी बोलते हैं, issuance of shares in debentures है, रिटेन अर्निंग है, डेप्रीसिएशन का चैप्टर है और फिर उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट जो पांच चैप्टर्स पार्टनरशिप के हैं वो पांच चैप्टर्स आपके पेपर में हाईली एग्जामिनेबल हैं, जिसमें formation, division of profit and loss है, एडमिशन है, रिटायरमेंट है और लिक्विडेशन है। ये चैप्टर्स हम लोगों ने पढ़ लिए हैं और अब एट the end हम थोड़ा सा रिकॉल कर रहे हैं कि थोड़ा सा देखते हैं कि हमें कितनी चीज़ें जो है वो आइडिया दे रही हैं। सबसे पहले देखिए जो पेपर का स्ट्रक्चर आप लोग का चेंज हुआ है उसमें जो पहली चीज़ आई है वो ये है कि अब आपका पेपर जो है वो तीन घंटे का नहीं बल्कि दो घंटे का होगा, जिसके अंदर जो सेक्शन ए है उसमें एमसीक्यूज होंगे। जो पहले एक मार्क का एक एमसीक्यू आता था और आपको 20 मिनट मिलते थे उसको सॉल्व करने के लिए और आपको जो है वो ट्वेंटी मार्क्स के ही एमसीक्यूज मिलते थे, तो अब ये थोड़ा सा चेंज हुआ है और चेंज ये आया है कि अब पच्चीस एमसीक्यूज मिलेंगे और अकाउंटिंग के पेपर के अंदर वो पच्चीस एमसीक्यूज जो हैं वो दो मार्क्स का एक एमसीक्यू है। तो बहुत आसानी से आप पच्चीस एमसीक्यूज को अगर अटेम्प्ट करते हो और दो मार्क का एक अगर एमसीक्यू आप माने तो जितना उसमें मार्क्स गेन करने का चांसेस हैं तो ज़रा सी बेवकूफ़ी से जो है वो मार्क्स लॉस भी किए जा सकते हैं। तो बहुत ध्यान से अच्छे तरीके से सोच समझ के आपने इन एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करना है। तीस मिनट आपके पास होंगे इस एमसीक्यूज को सॉल्व करने के लिए। आंसर्स आपने अपनी आंसर कॉपी के ऊपर लिखने हैं, ठीक है। क्वेश्चन पेपर आपसे वापस ले लिया जाएगा। कोड आपने इसमें बिल्कुल अच्छे तरीके से डालना है, जो भी कोड आपकी एमसीक्यूज का होगा वो आपने अपनी आंसर कॉपी के ऊपर लिखना होता है। और इसके अलावा जो है जो आंसर्स होंगे उसके सोल्यूशंस आपने लिखने, ए बी सी करके ऑप्शन नहीं लिखना। जो भी आंसर होगा एमसीक्यू का वो आंसर आपने अपने आंसर स्क्रिप्ट के ऊपर जो है वो मेंशन करना है। जैसे फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर वन का आंसर फर्ज करते हैं कि डेप्रीसिएशन का वर्ड आ रहा है तो वो डेप्रीसिएशन का वर्ड आपने लिखना है, ऑप्शन नहीं लिखना, ऑप्शन का जो आंसर है वो आपने वहां पर मेंशन करना है। सॉल्व करते हैं जी, थोड़े से एमसीक्यूज देख लेते हैं कि एमसीक्यूज यहाँ पर क्या है। Starting with number one, choose the correct answer of each from the given option. If a company receives share application more than the offered shares, this is called, answer is oversubscription. देखिए जी, कंपनी जो शेयर्स इशू करती है वो दो तरीके से इशू करती है। एक वो इशू करती है डायरेक्ट तरीके से और एक वो इशू करती है इनडायरेक्ट तरीके से। इनडायरेक्ट तरीके से जब शेयर्स इशू की जाते हैं तो उसमें नंबर वन कंपनी सबसे पहले शेयर्स को ऑफर करती है और ऑफर करने के बाद जो है एप्लीकेशंस रिसीव होती हैं और एप्लीकेशंस जो है वो देखा जाता है कि आपने जितनी ऑफर किए थे उससे ज़्यादा एप्लीकेशन आई हैं या कम एप्लीकेशन आई हैं। अगर कम एप्लीकेशन आई हो तो वो अंडर सब्सक्रिप्शन कहलाता है और अगर उतनी ही एप्लीकेशन आई हो जितनी हमने कही थी तो वो इक्वल सब्सक्रिप्शन कहलाता है। और अगर आपके पास जो हमारा एमसीक्यू है उसके मुताबिक बात करें तो अगर आपके पास जो एप्लीकेशन आई वो नंबर ऑफ ऑफर्ड शेयर्स से ज़्यादा आई तो that is called over subscription, वो ओवर सब्सक्रिप्शन कहलाएगा।
ठीक है जी। नेक्स्ट आपके पास है, in a company offer, if a company offer shares at a higher price than the par value. Par value क्या होती है कि जो भी शेयर के ऊपर एक प्रिंटेड वैल्यू है, that printed value is called par value, और जो कि पाकिस्तान के रूल्स के हिसाब से, लॉज के हिसाब से नॉर्मली दस रुपये होती है। नॉट ऑलवेज दस रुपये, नॉर्मली दस रुपये होती है। और अगर आप उस पार वैल्यू से ज्यादा प्राइस के ऊपर अगर आप शेयर्स इशू करते हो तो जो डिफरेंस होगा that will be known as premium. जो डिफरेंस होगा वो क्या कहलाएगा? प्रीमियम कहलाएगा। The total amount of the capital of a company, the total amount of capital of a company divided into small units is known as shares. जो कंपनी का कैपिटल होता है जो कि 10-10 रुपए के शॉर्ट स्मॉल यूनिट्स के अंदर डिवाइड किया जाता है, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है शेयर। रिपीट, कंपनी जब भी शेयर, जब भी कैपिटल रेज करती है तो कंपनी अपने पास जो है वो शेयर्स इशू करती है। तो कंपनी के टोटल कैपिटल अमाउंट का जो भी टोटल कैपिटल अमाउंट का जो भी अमाउंट होगा उसको आप स्मॉल यूनिट्स में डिवाइड करते हो, और स्मॉल यूनिट में डिवाइड करने के लिए जो है वो आपके पास जो रुपीज टेन का एक यूनिट आता है, that rupees ten unit is called share. तो answer is shares. The share capital by which a company is registered is called authorised capital. वो अमाउंट जिससे कंपनी रजिस्टर होती है वो क्या कहलाता है? ऑथराइज्ड कैपिटल, या एक और नाम इसका होता है that is called registered capital. Authorised capital, registered capital एक ही बात है। If the if the remaining partners purchase the capital of the retiring partner, अगर बाकी के पार्टनर्स जो हैं वो रिटायर होने वाले पार्टनर का कैपिटल परचेज करें, the total capital of the firm after retirement of the partner. देखिए फर्ज करें, यहाँ पे समझिएगा, अज्यूमिंग ए का कैपिटल है पचास हजार रुपए, बी का कैपिटल है पचास हजार रुपए और सी का कैपिटल भी हम फर्ज करते हैं यहाँ पर बीस हजार रुपए। तो टोटल कैपिटल सी की रिटायरमेंट से पहले कितना है? एक लाख बीस हजार। अगर सी अपना ये कैपिटल बीस हजार ए और बी को सेल कर दे तो ए का कैपिटल सी के बीस में से दस मिलने के बाद हो जाएगा साठ हजार रुपए, बी का कैपिटल सी के दस हजार मिलने के बाद हो जाएगा साठ हजार रुपए, और सी तो क्योंकि रिटायर हो गया तो सी का कैपिटल जीरो हो जाएगा। तो अगर रिटायरिंग जो रिटायर होने वाला पार्टनर है वो अपना इंटरेस्ट, अपना कैपिटल क्या करे, जो कंटिन्यूइंग पार्टनर्स हैं उनको सेल कर देगा, तो फर्म के टोटल कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सवाल क्या था कि अगर रिमेनिंग पार्टनर्स जो हैं वो रिटायरिंग पार्टनर से उसका कैपिटल परचेज कर लेंगे तो उससे क्या फर्क पड़ेगा? आंसर is कि टोटल कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो ये पूछ रहे थे कि टोटल कैपिटल पे क्या फर्क पड़ेगा, तो आंसर is कि टोटल कैपिटल पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सही जी। नेक्स्ट देखते हैं।
Next part is salvage value is not taken into account while computing depreciation under. सवाल क्या है जी कि साल्वेज वैल्यू कौन से मेथड में आप नहीं लेते हो? तो याद रखिएगा कि सबसे पहले चार मेथड्स होते हैं जो आपने सीखने हैं, आपके सेक्शन सी के सवाल के लिए भी इंपॉर्टेंट है। एक स्ट्रेट लाइन मेथड है, एक वर्किंग आवर मेथड है, एक प्रोडक्शन यूनिट मेथड है। ये तीनों मेथड वो हैं जिसमें फॉर्मूला है cost minus scrap value divided by life. वो लाइफ ईयर्स में हो, वो लाइफ यूनिट्स में हो या लाइफ आवर्स में हो, वो तीनों वहां पर मौजूद हैं। स्क्रैप वैल्यू इन तीनों मेथड्स में यूज होती है। सवाल ये है कि कौन से मेथड में स्क्रैप वैल्यू यूज नहीं होती है? Answer is diminishing balance method. और नाम क्या है जी? डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड हो, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड हो, डिक्लाइनिंग बैलेंस मेथड हो, रिटन डाउन वैल्यू मेथड हो, ये तमाम जो है वो ऑल्टरनेटिव टर्म्स हैं जो कि डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड के लिए यूज होती हैं और डिमिनिशिंग बैलेंस मेथड में स्क्रैप वैल्यू इस्तेमाल नहीं होती है। The statement of affairs is similar to, जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स है वो किससे मिलती जुलती है? Answer is balance sheet. जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स है वो किससे मिलती जुलती है? आंसर is balance sheet. ठीक है जी, बैलेंस शीट से मिलती जुलती है। Asset equals to liabilities plus capital वाली बात है। Next, discount availed during the concession period is known as, आपने एक टर्म देखी सुनी होगी, that is two upon ten comma N upon thirty. तीस दिन का उधार है, दस दिन का डिस्काउंट पीरियड है, also known as concession period. दस दिन का डिस्काउंट पीरियड है, also known as concession period. और अगर आपने इन दस दिन के अंदर ये आपने अमाउंट पे कर दिया तो उससे होगा क्या? उससे दो परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये डिस्काउंट क्या कहलाएगा? Cash discount. Within concession period, within discount period जो आप पेमेंट करते हो, that payment is called cash discount. Under the fix capital method, अगर थोड़ा सा याद हो, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन समरी का आपने चैप्टर पढ़ा था और उसमें दो मेथड्स की मदद से एंट्रीज बनती हैं। एक मेथड था फिक्स कैपिटल मेथड और एक मेथड है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड। यहाँ पर फिक्स कैपिटल मेथड की बात हो रही है। फ्लक्चुएटिंग और फिक्स में फर्क क्या था? फ्लक्चुएटिंग के अंदर वर्ड कैपिटल यूज होता है या प्रॉफिट लॉस को जो भी अमाउंट होता है उसको हम कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं, जबकि फिक्स कैपिटल मेथड के अंदर वो अमाउंट हम ट्रांसफर करते हैं करंट अकाउंट्स के अंदर। तो यहाँ पर फिक्स कैपिटल मेथड की बात हो रही है कि under the fix capital method profit और loss is transfer to partners current account. Fix capital method के अंदर जो प्रॉफिट और लॉस ट्रांसफर किया जाता है वो आपके पास वो आपके पास जो है वो ट्रांसफर किया जाता है पार्टनर्स के करंट अकाउंट में। In case of an insolvent partner, अब ये इंसॉल्वेंट पार्टनर कौन होता है? देखिए, जब भी लॉस होता है ना, तो लॉस होने की वजह से अगर कोई पार्टनर अपनी लॉस, उसका कैपिटल कम हो और लॉस ज्यादा हो, फर्ज करें कि सी पार्टनर है और सी का कैपिटल जो है वो एक लाख रुपए है, जबकि उसका जो लॉस हो गया है वो एक लाख बीस हजार हो गया है, कैपिटल कम लॉस ज्यादा, तो बीस हजार का जो लॉस ज्यादा है ना, ये कहलाती है कैपिटल डेफिशिएंसी।
जो बीस हजार का लॉस ज्यादा है ये कहलाती है क्या? कैपिटल डेफिशिएंसी। और जब भी कैपिटल डेफिशिएंसी होती है तो दो बातें पॉसिबल होती हैं, या तो वो पार्टनर सॉल्वेंट होगा या फिर वो पार्टनर इनसॉल्वेंट होगा। अगर वो पार्टनर सॉल्वेंट होगा तो वो पैसे घर से लाएगा और घर से पैसे लाकर अपने लॉस को पूरा करेगा, लेकिन अगर वो पार्टनर इनसॉल्वेंट हुआ तो वो अपनी डेफिशिएंसी को खुद पूरा नहीं कर सकता, तो बाकी के जो सॉल्वेंट पार्टनर है जिनका कैपिटल मौजूद है, जो कि घर से पैसे ला सकते हैं, वो फिर उस इनसॉल्वेंट पार्टनर की हेल्प करते हैं और उसके लॉस को पूरा करते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ, सवाल क्या था कि in case of insolvent partner his capital deficiency is borne by, कौन बॉर्न करता है, कौन बर्दाश्त करता है? बाकी के सॉल्वेंट पार्टनर्स। जो बाकी के सॉल्वेंट पार्टनर्स होते हैं वो फिर उस इंसॉल्वेंट पार्टनर को हेल्प आउट करते हैं। In the absence of any partnership agreement, अगर कोई पार्टनरशिप का एग्रीमेंट नहीं हुआ हुआ तो प्रॉफिट और लॉसेस कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं? याद रखिएगा कि प्रॉफिट और लॉसेस डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं कैपिटल रेशियो के हिसाब से, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अगर सवाल में गिवन है तो उसके हिसाब से, या फिर अगर कुछ भी एग्रीमेंट में प्रॉफिट कैसे बांटा जाएगा ये मेंशन नहीं होता तो फिर profit and losses are distributed equally. ये पॉइंट याद रखिएगा कि अगर एग्रीमेंट में शेयरिंग डिस्ट्रीब्यूशन मेंशन नहीं है तो उस सूरत के अंदर जो है वो आपके पास जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वो इक्वली किया जाता है। ठीक है जी। तो अगर एग्रीमेंट में कुछ चीज मेंशन नहीं है तो पार्टनर्स के दरमियान जो प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। Next, in the case of admission on more than book value the goodwill और bonus is to be given to. अगर आपके पास जो एडमिशन है और, uh, मोर देन बुक वैल्यू के ऊपर एडमिशन है तो जो गुडविल या बोनस होगा वो किस पार्टनर को जाएगा? जो गुडविल और बोनस होगा वो किस पार्टनर को जाएगा? आंसर is old partner को। ठीक है, अगर आपने जो है वो, अ, जो अमाउंट है, जो अमाउंट आपके पास है वो अगर आप, बल्कि यहाँ पे देखो दोबारा से सुनते हैं, in the case of admission on more than book value, more than book value थोड़ा सा सही कर लेते हैं, मोर देन बुक वैल्यू, देखिए एक होती है इन्वेस्टमेंट और एक होती है उस इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू, एक होती है इन्वेस्टमेंट और एक होती है इन्वेस्टमेंट की बुक वैल्यू। फर्ज करें कि एक पार्टनर ने इन्वेस्ट किए एक लाख रुपए, पर कैलकुलेशन के हिसाब से जो आपके पास बुक वैल्यू आ रही है वो आ रही है एक लाख बीस हजार रुपए। मा-, नए पार्टनर ने इन्वेस्ट किए एक लाख रुपए और उसकी जो बुक वैल्यू आई वो एक लाख बीस हजार आ गई, तो फायदा किसको हुआ? नए पार्टनर को। तो अगर इन्वेस्टमेंट कम बुक वैल्यू ज्यादा, तो याद रखिएगा कि जो अमाउंट होगा गुडविल या बोनस का वो किसको जाएगा? न्यू पार्टनर को जाएगा। अगर इसी को हम उल्टा कर दें कि इन्वेस्टमेंट कम है और बुक वैल्यू ज्यादा है तो ये जाता है न्यू पार्टनर को, जो अभी हमने डिस्कस किया था न्यू न्यू पार्टनर को। अगर इसका ऑपोजिट हो कि इन्वेस्टमेंट ज्यादा बुक वैल्यू कम, तो नए का तो नुकसान हुआ, तो नए का नुकसान बन जाएगा ओल्ड का फायदा। तो आंसर याद रखिएगा कि more than book value, more than book value का वर्ड है तो that will be go to new partner. और अगर यहीं पर आपके पास जो है वो उल्टा कर दे इसको कि less than book value, less than book value, तो वो होगा बोनस से goodwill to old partners. At the time of liquidation, remaining cash is to be distributed among the partners. At the time of liquidation, यानी जब लिक्विडेशन होती है, लिक्विडेशन कैसे होती है? सबसे पहले हम एसेट्स को सेल करते हैं, फिर लायबिलिटीज को पे करते हैं, फिर उसके बाद जो भी प्रॉफिट या लॉस हुआ होता है उसको पार्टनर्स के दरमियान डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उनके कैपिटल रेशियो के हिसाब से या जो भी रेशियो सवाल में गिवन होता है उसके हिसाब से। और आखिरी काम क्या होता है कि जो भी उनका कैपिटल बैलेंस होता है, जो भी उनके पैसे बाकी के बच रहे होते हैं, वो उनको हम वापस कर देते हैं। सवाल क्या है कि at the time of liquidation remaining cash is to be distributed among the partners. कैसे बांटा जाएगा? वो बांटा जाएगा on the balance of capital at end. वो बांटा जाएगा कि जो भी उनका बैलेंस होगा कैपिटल एट एंड का, उसके हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट होगा। मतलब कि एक लाख रुपए का एक बंदे का कैपिटल था और गेन हुआ दस हजार रुपए का, तो उसको वापस कितने करेंगे? एक लाख दस हजार, जो भी उसका कैपिटल बैलेंस होगा। Debentures are the certificate of, debentures are the certificate of receipt of loan acknowledgement. Share is a certificate of ownership और debenture is a certificate या receipt of acknowledgement of loan. अगर मेरे पास किसी कंपनी का शेयर है तो वो एक्नॉलेजमेंट है कि मैंने उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट की हुई है, और अगर मेरे पास किसी कंपनी का डिबेंचर है तो वो एक्नॉलेजमेंट है कि मेरी इस कंपनी ने, मैंने इस कंपनी को लोन प्रोवाइड किया हुआ है। ठीक है जी। नेक्स्ट, रेजिडुअल वैल्यू, एक और नाम क्या होता है रेजिडुअल वैल्यू का? रेजिडुअल वैल्यू का वर्ड हो, स्क्रैप वैल्यू का वर्ड हो, साल्वेज वैल्यू का वर्ड हो, एक ही बात है। Is the estimated recoverable cost of a depreciable asset at the time of its residual value. कौन सी वैल्यू होती है कि जब आप एक एसेट को क्या किया जाएगा या क्या वक्त होगा जब आपके पास जो अमाउंट आपको मिलेगा, that will be called residual value. Removal from service, यानी आप उसको इस्तेमाल के छोड़ दो और उसको आप जो है स्क्रैप में दे दो। Removal from one factory to another, एक फैक्ट्री से हटा के दूसरी फैक्ट्री में भेज दो। Removal from one place to another, एक प्लेस से हटा के दूसरी प्लेस पे भेज दो, ऐसा कुछ नहीं है। Answer is removal from service, कि एक एसेट अगर आपने अब काम नहीं लेना उससे तो आप उसको क्या करोगे, उसको आप स्क्रैप करोगे, तो जो पैसे आपको मिलेंगे वो स्क्रैप वैल्यू, रेजिडुअल वैल्यू या फिर साल्वेज वैल्यू कहलाएगी। Next, all fixed assets are depreciated except, तमाम के तमाम फिक्स एसेट डेप्रिशिएट होते हैं सिवाय किसके? लैंड के। तमाम के तमाम फिक्स एसेट्स डेप्रिशिएट होते हैं सिवाय किसके? लैंड के।
उसके बाद non profit earning organisation include, इसमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि नॉन प्रॉफिट अर्निंग के अंदर आ रही होगी? आंसर इज स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, क्लब्स हैं, ऑल ऑफ दीज क्लब्स यहाँ पर जो हैं डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन के क्लब्स होते हैं, डिफरेंट कम्युनिटीज के क्लब्स होते हैं जो लोगों की हेल्प आउट कर रहे होते हैं। तो answer is all of these. तमाम अगर आप स्कूल्स की बात करें तो कहीं ना कहीं वो भी नॉन प्रॉफिट, प्राइवेट स्कूल्स या प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बात नहीं है, गवर्नमेंट के लेवल पर जो स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं या जो डिफरेंट क्लब्स हैं, कम्युनिटी क्लब्स होते हैं, वो सारे के सारे नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन की ही एग्जाम्पल होते हैं। Non profit earning concern do not maintain, non earning non profit earning concern maintain नहीं करता। क्या मेंटेन नहीं करता? बैलेंस शीट मेंटेन होती है, बिल्कुल मेंटेन होती है। Receipt and payment account maintain होता है जो सवाल होता है। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है और इनकम एक्सपेंडिचर है। Answer is profit and loss account. जब उनका प्रॉफिट ही नहीं है तो फिर वो profit and loss account maintain भी नहीं करते हैं। सब्सक्रिप्शन रिसीव इन एडवांस, याद रखिएगा कोई भी चीज जो आप एडवांस में पे करते हो वो प्रीपेड, और कोई भी चीज जो आप एडवांस में रिसीव करते हो वो लायबिलिटी होती है। Anything paid in advance is prepaid वाला asset, anything receive in advance is unearned वाली लायबिलिटी। तो सब्सक्रिप्शन रिसीव इन एडवांस अगर होगा तो वो अनअर्न्ड के फॉर्म में लायबिलिटी होगी। The single entry system of book keeping is generally followed by, normally जो सिंगल एंट्री का सिस्टम होता है वो कौन सा बिजनेस जो है वो फॉलो करता है? Answer is small business concern. Small business concern इसलिए क्योंकि उनके पास इतनी इन्वेस्टमेंट नहीं होती, इतना कैपिटल नहीं होता, इतने पैसे नहीं होते कि वो एक प्रॉपर अकाउंटिंग सिस्टम को फॉलो करे। पैसे भी नहीं होते, प्लस उनको जरूरत भी नहीं होती है क्योंकि इतना ज्यादा अकाउंटिंग का काम होता नहीं है, नॉर्मल अकाउंट्स बन रहे होते हैं तो वो ईजिली सिंगल एंट्री के जरिए भी अपने प्रॉफिट लॉसेस को कैलकुलेट कर लेते हैं। The partnership agreement in writing is called partnership deed. ये पॉइंट याद रखिएगा कि जो भी एग्रीमेंट पार्टनर्स के दरमियान होता है राइटिंग के अंदर, क्योंकि एग्रीमेंट हो सकता है ओरली भी और रिटन में भी। अगर एग्रीमेंट रिटन फॉर्म में है तो that agreement will be known as partnership deed, उसको पार्टनरशिप डीड कहा जाता है। The person who takes the initiative in the matter of formation of the company is known as promoter. वो शख्स जो कंपनी को बनाता है, कंपनी को एस्टेब्लिश करता है, कंपनी की इनिशियल तमाम अखराजात करता है, वो कहलाता है प्रोमोटर। शेयर होल्डर कौन है? जो कि कंपनी के मालिक होते हैं। डायरेक्टर कौन है? जो कि कंपनी के मैनेजर्स होते हैं। रजिस्ट्रार वो बंदा होता है जो कि जहां पे आप अपनी कंपनी को, जिसके पास आप, आप उसको अपनी कंपनी को रजिस्टर करते हो। रजिस्ट्रार वो बंदा है जो कि आपकी कंपनी को रजिस्टर कर रहा होता है। तो आंसर इज कि वो बंदा जो कंपनी के शुरू के तमाम तरह अखराजात करता है, कंपनी को इनिशियली फॉर्म करता है, वो कहलाते हैं promoters.
The expense incurred in the formation of the company are called, वो अखराजात जो कंपनी बनते वक्त, कंपनी के एस्टेब्लिशमेंट के वक्त किए जाते हैं, वो कहलाते हैं preliminary expenses. Depreciable cost of an asset is equal to cost minus scrap value. अगर आप कॉस्ट में से स्क्रैप वैल्यू को लेस करते हैं तो जो आंसर बचेगा that will be depreciable cost. Straight line method is also known as, straight line method का एक और नाम क्या है? फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड। ये नाम याद रखिएगा जी, फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड। इसमें प्रोडक्शन मेथड है, रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड है, ईयर डिजिट मेथड ऑप्शन के तौर पर जरूर लिख दिया गया है, पर ये आपके सिलेबस में मौजूद नहीं है। तो बेटा ये हमने अभी तक मॉडल पेपर के तमाम तर एमसीक्यूज यहाँ पर डिस्कस किए हैं। अच्छा जी, थर्टी मिनट्स के बाद आपसे एमसीक्यूज का पेपर ले लिया जाएगा और उसके बाद फिर आपको जो सेकंड पार्ट होगा पेपर का, जिसमें सेक्शन बी और सेक्शन सी इंक्लूडेड है, वो पेपर आपको मिलेगा। टोटल पांच सवाल आपको शॉर्ट में मिलेंगे, जिसमें से आपने तीन सवाल अटेम्प्ट करने हैं। हर सवाल जो है वो दस मार्क का होगा, तीन सवाल अटेम्प्ट करेंगे तो आपको इसके थर्टी मार्क्स मिलेंगे। पहला ही सवाल जो आपके मॉडल पेपर के अंदर मौजूद है वो नॉन प्रॉफिट कंसर्न के चैप्टर में से लिया गया है और नॉन प्रॉफिट कंसर्न के चैप्टर में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट की कैलकुलेशन करनी आनी चाहिए। सवाल पढ़ते हैं, रिक्वायरमेंट क्या है? Prepare income and expenditure account. तो हमने यहाँ पर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है। सवाल की पहली रिक्वायरमेंट है इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है। अच्छा जी, अब इसमें देखो बेटा सबसे पहले हेडिंग भी थोड़ी सी आपने अच्छे से याद रखनी है क्योंकि मार्क्स होते हैं इसके, और एक्सपेंसेस आएंगे लेफ्ट साइड यानी डेबिट साइड पर, रुपीस का कॉलम है, इनकम्स क्रेडिट पर आएंगी, रुपीस का कॉलम है, for the year ended December thirty first two thousand twenty. बना क्या रहे हैं यहाँ पर? Income and expenditure account, Hania welfare trust. ठीक है जी, हानिया वेलफेयर ट्रस्ट के नाम से सवाल यहाँ पर आ गया। और इसके बाद हमने जो सॉल्व करना है that is income and expenditure account बनाना है। और इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट के लिए याद रखिएगा, कुछ मैं रूल्स यहाँ पे रिपीट कर देता हूँ कि अगर आपको एडजस्टमेंट के अंदर वर्ड्स मिलेंगे क्या, अगर डेप्रीसिएशन का वर्ड मिलेगा तो एज इट इज एक्सपेंस में रिकॉर्ड होगा। अगर आपको सवाल में वर्ड मिलेगा अक्रूड एक्सपेंस का, अनपेड का, आउटस्टैंडिंग का या पेबल का, तो उसको आपने एक्सपेंस में ऐड करके लिखना है। अगर प्रीपेड का वर्ड मिलेगा, अनएक्सपायर्ड का वर्ड मिलेगा, पेड इन एडवांस का वर्ड मिलेगा, तो उसको आपने एक्सपेंस में से लेस करके लिखना है। अगर अक्रूड इनकम का वर्ड मिलेगा, इनकम रिसीवेबल का वर्ड मिलेगा, तो उसको आपने इनकम में ऐड करना है। और अगर आपको अनअर्न्ड का वर्ड मिलेगा या रिसीव इन एडवांस का वर्ड मिलेगा तो उसको आपने इनकम में से लेस करके लिखना है।
सवाल में मौजूद तमाम तर इनकम्स जो होंगी वो आपके पास रिसीप्ट साइड पे मौजूद होंगी और तमाम तर जो एक्सपेंसेस होंगे वो पेमेंट साइड पे मेंशन होंगे। आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना रहे हो तो सवाल में मौजूद कोई भी एसेट या लायबिलिटी इसमें इंक्लूड नहीं की जाएगी। ओपनिंग बैलेंस नहीं आएगा। Subscription fee income, other revenue income, salaries expense है, सैलरीज एक्सपेंस है। इसके अलावा आपके पास जो यूटिलिटीज है एक्सपेंस है, रिपेयर एक्सपेंस है और अदर एक्सपेंस एक्सपेंस है, फर्नीचर एसेट है नहीं आएगा, फर्नीचर एसेट है नहीं आएगा। याद रखिएगा कि जो भी एसेट्स होंगे वो इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट में नहीं आते, लेकिन अगर कोई ऐसा एसेट हुआ जो कि चैरिटी पर्पस के लिए हुआ, अगर कोई ऐसा एसेट है जैसे फर्ज करें फर्नीचर आपने लिया और चैरिटी करने के लिए लिया, किसी गरीब की मदद करने के लिए लिया, तो दैट विल बी एक्सपेंस, वो एक्सपेंस होगा और उस पर डेप्रीसिएशन अप्लाई नहीं होगा। चैरिटी के ऊपर मौजूद एसेट के लिए याद रखिएगा कि अगर कोई एसेट चैरिटी का होगा तो नंबर वन वो एक्सपेंस होगा, वो एसेट नहीं होगा। नंबर टू वो एसेट, वो एक्सपेंस के ऊपर, उस एसेट पर जो कि चैरिटी के लिए था, जो कि एक्सपेंस है बेसिकली, उसके ऊपर डेप्रीसिएशन अप्लाई नहीं होती है। रूल्स पढ़ने एडजस्टमेंट के। अक्रूड सब्सक्रिप्शन फी क्या होगा? अक्रूड का वर्ड है तो एक सब्सक्रिप्शन में ऐड होगा। पहले से 89,000 था, 4,600 इसमें ऐड करके लिखेंगे। प्रीपेड सैलरीज है तो प्रीपेड का वर्ड होगा तो एक्सपेंस में से लेस होगा। अक्रूड यूटिलिटी है तो यूटिलिटीज में ऐड होगा और depreciation as it is expense में रिकॉर्ड किया जाएगा। Depreciation as it is expense में रिकॉर्ड किया जाएगा। अच्छा जी, अब सबसे पहले सब्सक्रिप्शन फी, सब्सक्रिप्शन यहाँ पे बेटा 89,000 है और इसमें अक्रूड वाले 4,600 रुपये ऐड किए तो ये 93,600 बन गया, 93,600 बन गया। उसके बाद अदर रेवेन्यू में क्योंकि कोई एडजस्टमेंट नहीं है तो ये अदर रेवेन्यू का अमाउंट एज इट इज आ जाएगा 16,400 पर, 16,400 पर। ठीक है जी। अब एक्सपेंस की बात करते हैं। सबसे पहले सैलरीज एक्सपेंस है, सैलरीज मौजूद है 36,000 का, पर इस 36,000 में से 2,800 जो कि आपके पास प्रीपेड वाला अमाउंट है वो लेस करके लिखा जाएगा, तो इट विल बिकम 33,200। उसके बाद यूटिलिटीज है, सेकेंड एक्सपेंस यहाँ पर मौजूद है यूटिलिटीज एक्सपेंस का। यूटिलिटीज के बारे में क्या मेंशन है, ग्यारह हजार दो सौ रुपये ये लिखा हुआ है और ग्यारह हजार दो सौ के बाद चौदह सौ रुपये की अक्रूड यूटिलिटी है, तो इट विल बिकम 12,600, बारह हजार छह सौ हो गया।
उसके बाद रिपेयर्स में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, एज इट इज आएंगे तीन हज़ार रुपये। अदर एक्सपेंस में कोई एडजस्टमेंट नहीं है, एज इट इज आ जाएंगे twenty nine thousand six hundred. और एक एक्सपेंस हमने और जो एडजस्टमेंट से लिखना है दैट इज डेप्रीसिएशन, और वो अमाउंट है तीन हज़ार रुपये का। बेटा इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाते हैं, कुल मिला के तीन काम करने होते हैं, जिसमें पहला काम हम कर चुके हैं कि रिकॉर्डिंग कर ली है आफ्टर एडजस्टमेंट। अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद नेक्स्ट आपने करनी है फुटिंग। फुटिंग करने के लिए आप बड़ी साइड देखते हो, नॉर्मली इनकम साइड ज्यादा होती है और एक्सपेंस साइड कम होती है। इनकम साइड का टोटल करें अगर तो ninety three thousand six hundred plus fourteen thousand plus sixteen thousand four hundred equals to one lakh ten thousand. Income का टोटल आ रहा है एक लाख दस हजार रुपये। अगर एक्सपेंस साइड का टोटल करें तो thirty three thousand two hundred plus twelve thousand six hundred plus three thousand plus twenty nine thousand six hundred plus three thousand equals to eighty one thousand four hundred. तो इनकम साइड ज़्यादा, एक्सपेंस साइड कम, तो आमने सामने बड़ी वैल्यू से फुटिंग की जाएगी, it will be one lakh ten thousand. और अब हमने इनकम में से एक्सपेंसेस को माइनस किया तो जो अमाउंट बचेगा twenty eight thousand six hundred का, ये सरप्लस का अमाउंट है। और कहाँ लिखा जाएगा ये सरप्लस? एक्सपेंस साइड पर। Twenty eight thousand six hundred का ये सरप्लस का अमाउंट है जो कि एक्सपेंस साइड पर लिखा जाएगा। ठीक है जी, ये हमारा क्वेश्चन हो गया है नॉन प्रॉफिट कंसर्न का, इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट रिक्वायर्ड था। नेक्स्ट सवाल इसमें मौजूद है जो कि आपके पास पार्टनरशिप, प्रॉफिट एंड लॉस या डिस्ट्रीब्यूशन समरी से लिया गया है। सवाल पढ़ते हैं जी क्या लिखा हुआ है। सवाल की सबसे पहले अगर आप रिक्वायरमेंट देखो तो रिक्वायरमेंट के मुताबिक यहाँ पर आपको इनकम डिस्ट्रीब्यूशन समरी बनानी है। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन समरी के अंदर आपके पास दो पार्टनर्स हैं, सलमान एंड कामरान। क्या बना रहे हैं? Income distribution summary. Income distribution summary और डेट यहाँ पे मौजूद है दिसंबर thirty first two thousand twenty, दिसंबर थर्टी फर्स्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी। और इसके बाद फॉर्मेट याद रखिएगा, दो पार्टनर्स हैं तो तीन कॉलम बन रहे हैं, तीसरा एक्स्ट्रा कॉलम जो है वो टोटल का बनेगा। पहला कॉलम बनेगा पर्टिकुलर्स का, पहले पार्टनर का नाम है सलमान, कामरान और आखिर में टोटल आएगा। हम सबसे पहले कैपिटल्स मेंशन करते हैं, देख लेते हैं अभी सवाल में मौजूद होंगे, और उसके बाद फिर हमने नेट प्रॉफिट या लॉस जो भी सवाल में गिवन होगा वो लिखना होता है। अच्छा जी, अब सवाल पढ़ते हैं, सवाल में क्या कुछ मौजूद है। Salman and Kamran are equal partners, mention करें यहाँ पे सवाल में इक्वल पार्टनर्स हैं, with capital of one lakh twenty thousand and eighty thousand respectively. एक लाख बीस हजार और अस्सी हजार, टोटल यहाँ पर हो गया दो लाख रुपए। Is, it is decided that partners will receive interest at 15% per annum on their capital. So, ये डिसाइड हुआ कि पार्टनर्स को 15% उनके कैपिटल का इंटरेस्ट दिया जाएगा, इंटरेस्ट दिया जाएगा एट द रेट ऑफ 15%। तो सलमान का कैपिटल था एक लाख बीस हजार रुपये, उसको उसका 15% मिलेगा। सेम तरीके से कामरान का कैपिटल था अस्सी हजार रुपये, उसको उसका 15% मिलेगा। तो ये बन जाएंगे यहाँ पर 18,000 और 12,000, टोटल यहाँ पर इंटरेस्ट के जाएंगे 30,000, टोटल इंटरेस्ट जाएगा 30,000। इसके अलावा और क्या डिस्ट्रीब्यूशन है जी? आ, कामरान, इसके अलावा मंथली सैलरी मिल रही है 2500 और 2000 रुपये रिस्पेक्टिवली मंथली सैलरी मिल रही है। और सवाल में जब स्टार्टिंग डेट मेंशन नहीं होती तो पूरा साल अज्यूम किया जाता है। सैलरी यहाँ पर है सलमान को 2500 रुपये पर मंथ के हिसाब से तीस हजार रुपये और कामरान को 2000 रुपये पर मंथ के हिसाब से चौबीस हजार की सैलरी मिल रही है। तो टोटल सैलरी जो इन दोनों पार्टनर्स के दरमियान डिस्ट्रीब्यूट हो रही है दैट इज 54,000, ये इनको सैलरी मिल गई। इसके बाद नेक्स्ट इज कि Kamran who manages the business is to receive a commission of rupees six thousand, छः हजार रुपये की कामरान साहब को जो है वो कमीशन भी मिल रही है। छः हजार की कामरान को, सिर्फ कामरान को कमीशन भी मिल रही है, तो छः हजार रुपये कमीशन के भी आगे। सवाल में मेंशन है कि टोटल जो प्रॉफिट था वो था 75,000, टोटल प्रॉफिट था 75,000। और ध्यान रखिएगा कि पार्टनर्स जो हैं वो इक्वल पार्टनर्स हैं। 75,000 के प्रॉफिट में से 75,000 के प्रॉफिट में से सबसे पहले आपने 30,000 का इंटरेस्ट माइनस कर दिया, 54,000 रुपीस की आपने यहाँ पर सैलरीज का अमाउंट माइनस किया और 6,000 कमीशन माइनस करना है, तो माइनस में 15,000 आंसर आ रहा है।
अलाउंसेस ज़्यादा, प्रॉफिट कम, ये पंद्रह हज़ार रुपये रिमेनिंग लॉस है, ये पंद्रह हज़ार रुपये रिमेनिंग लॉस आ गया। और सवाल में मेंशन था कि जो प्रॉफिट लॉस पार्टनर्स आपस में शेयर करते हैं वो इक्वल शेयर करते हैं, और दो लोगों में अगर आप इक्वल डिवीजन करोगे तो it will be seven thousand five hundred, seven thousand five hundred each. आखिर में आपने टोटलिंग करनी है और टोटल यहाँ पे देख लेते हैं जी। कैपिटल का अमाउंट टोटल में ऐड नहीं होता। एटीन थाउजेंड का सलमान को इंटरेस्ट मिल रहा है, थर्टी थाउजेंड की उनकी सैलरी है, बस ये दो चीज़ें, और सात हज़ार पाँच सौ का लॉस हो गया, तो आंसर इज फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये। बारह हज़ार रुपये का इंटरेस्ट था कामरान को, इसके अलावा चौबीस हज़ार रुपये की सैलरी थी और छः हज़ार रुपये कमीशन के भी मिले, तो फोर्टी टू थाउजेंड, और इसमें से सात हज़ार पाँच सौ रुपये आपने माइनस भी करने, तो thirty four thousand five hundred. Remaining loss है तो ये माइनस होगा, ये पॉइंट याद रखिएगा। अगर रिमेनिंग प्रॉफिट होता या आंसर पॉजिटिव आ रहा होता तो ये वैल्यूज भी ऐड होती, क्योंकि आंसर नेगेटिव आ रहा है तो इसलिए उसको लेस किया। टोटल आंसर सेवेंटी फाइव थाउजेंड आया और ये उतना ही होना चाहिए जितना आपके सवाल में प्रॉफिट का अमाउंट या लॉस का अमाउंट गिवन होगा। हमारे सवाल में प्रॉफिट का अमाउंट गिवन है, दैट इज सेवेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है जी, ये आपके पास इनकम डिस्ट्रीब्यूशन का एक सवाल हमने देख लिया है। नेक्स्ट सवाल है जी, क्वेश्चन नंबर फोर के नाम से सवाल है, अजमत एंड रऊफ, ये एडमिशन का सवाल है। एडमिशन में थोड़ा सा आपको रिवाइज करवा देता हूँ। एडमिशन के टोटल बेटा चार केसेस आप लोगों ने पढ़ने। पहला केस था परचेज ऑफ इंटरेस्ट का, वो कब अप्लाई होता है? जब एक पार्टनर दूसरे पार्टनर से इंटरेस्ट परचेज कर रहा हो। For example A purchase half interest from B, अगर ए ने बी से इंटरेस्ट परचेज किया तो वो जहां पर परचेज ऑफ इंटरेस्ट का मेथड होगा। एक और मेथड होता है सफिशिएंट कैश। सफिशिएंट कैश की पहचान बहुत आसान है क्योंकि सवाल में बाकायदा सफिशिएंट कैश का वर्ड यूज किया जाता है। एक और पहचान जो आपको करनी है वो करनी है बोनस मेथड की और गुडविल मेथड की। बोनस मेथड क्या है? अगर आपके पास सवाल में लिखा हो record bonus, do not record goodwill, old partners are ready to reduce their capital और total capital of the firm is increase with the new partners investment only. तो ये चार कंडीशंस अगर में से इनमें से कोई सवाल में लिखी होगी तो वो सवाल बोनस मेथड का होगा। और बोनस मेथड कैलकुलेट करने के बाद आप देखते हो कि जिसकी एंट्री किसकी क्या बनेगी और बोनस किसको जा रहा होगा। गुडविल में क्या है? Record goodwill, do not record bonus, old partners are not ready to reduce their capital और the total capital of firm is increase entirely by the is credit, credited का वर्ड होता है कि entire amount is credited with the new partners investment. तो ये गुडविल की कंडीशन है। अगर कोई कंडीशन नहीं लिखी होती तो आपकी चॉइस होती है कि आप चाहें तो वो सवाल को बोनस मेथड से सॉल्व करें या फिर गुडविल से सॉल्व करें। तो कुछ कंडीशंस आपको याद रखनी है। तो सबसे पहले एडमिशन के चैप्टर में तीन बातें इंपॉर्टेंट है। नंबर वन, आपको कंडीशंस याद होनी चाहिए कि क्या लिखा हुआ होगा तो कौन सा मेथड होगा।
एक मरतबा जब आपने पहचान लिया कि कौन सा मेथड है तो फिर आपको उस मेथड की कंप्यूटेशन के स्टेप्स याद होने चाहिए। और फिर तीसरे नंबर पे कंप्यूटेशन के बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको उस मेथड की एंट्री भी बनानी आनी चाहिए। यहाँ पे हम पढ़ते हैं जी क्वेश्चन नंबर फोर के नाम से सवाल है कि अजमत जो है यहाँ पर Azmat and Rauf are partners having capital of rupees fifty thousand. Azmat और रऊफ यहाँ पे पार्टनर्स हैं, कैपिटल उनका यहाँ पर अस्सी हज़ार और तीस हज़ार रुपये का कैपिटल है। एक का कैपिटल पचास हज़ार है और तीस हज़ार, फिफ्टी और थर्टी that is eighty thousand है। पचास हज़ार और तीस हज़ार कुल मिलाकर अस्सी हज़ार हो गया। Sharing profit and losses in the ratio of their capital, तो अगर हम रेशो डिवाइड करें तो ये फाइव रेशो थ्री बनता है। अगर रेशोज पे डिवाइड करें तो ये फाइव रेशो थ्री बनता है। कैपिटल के मुताबिक रेशो है तो ये फाइव रेशो थ्री बनता है। ठीक है जी। इसके बाद नेक्स्ट जो आपके पास है वो है On March 1, 2021, they admit Masood as a new partner and give him one fourth share. उन्होंने एडमिट uh, किया मसूद को अपने पास पार्टनर के तौर पर और उसको वन फोर्थ शेयर दिया है। तो दो पार्टनर्स पहले से मौजूद थे फिफ्टी और थर्टी थाउजेंड के कैपिटल के साथ, असद अजमत और रऊफ साहब, और उसके बाद जो नया पार्टनर आ रहा है उसको वो अमाउंट दे रहे हैं वन फोर्थ शेयर का। Compute and journal entries, computation भी करनी है और आपको इसके अलावा जर्नल एंट्रीज भी बनानी है। To record Masood's admission under following cases separately. दो केसेस हैं और दोनों केसेस के अंदर आपको इसकी एंट्रीज बनानी है। पहला केस क्या है जी, Masood invest forty thousand and is credited with the entire amount of his investment. Method कौन सा? Goodwill method. Condition कौन सी है जी? गुडविल मेथड की है। अब हमने जब आइडेंटिफाई किया कि गुडविल मेथड है तो सबसे पहले हम बुक वैल्यू कैलकुलेट करेंगे, जिससे ये पता लगता है कि गुड गुडविल जाएगी किसको। कैसे कैलकुलेट होगी? Old partner capital plus new partner investment. New partner की इन्वेस्टमेंट थी चालीस हजार रुपए, multiply by new partner interest, multiply by new partner interest. तो बुक वैल्यू आती है तीस हजार रुपए। इन्वेस्टमेंट ज्यादा, बुक वैल्यू कम, गुडविल होगा ओल्ड पार्टनर्स को। हमने एमसीक्यू में भी बात देखी थी कि अगर आपके पास जो बुक वैल्यू है वो कम है तो गुडविल जो है वो ओल्ड पार्टनर को जाएगी। अगर यहाँ पर इस तरीके से अमाउंट आ रहा है तो गुडविल ओल्ड पार्टनर को जाएगी, और जब गुडविल ओल्ड पार्टनर को जाएगी तो फिर सारी जो कंप्यूटेशन होगी वो न्यू पार्टनर की बेसिस पर होगी। तो जी मेंशन करते हैं, मेथड यहाँ पर है गुडविल मेथड, और गुडविल मेथड में सबसे पहले आएगा, क्योंकि गुडविल ओल्ड पार्टनर को जा रहा है तो सारी कंप्यूटेशन न्यू की बेसिस पर है। New partner capital that is rupees forty thousand, new partner interest that is one fourth, total capital आएगा Forty thousand multiply by ratio उल्टा देंगे, four upon one equals to one lakh sixty thousand, एक लाख साठ हजार रुपये। अब इसमें से आप लेस करोगे दो चीजें, क्या क्या? नंबर वन, ओल्ड पार्टनर का कैपिटल जो कि था एक लाख, जो कि था अस्सी हजार रुपये, और न्यू पार्टनर का कैपिटल जो कि है चालीस हजार रुपये। कैपिटल आ रहा है एक लाख साठ हजार, जबकि इन्वेस्टमेंट जो है पार्टनर्स की मिलाकर वो एक लाख बीस बनती है, तो चालीस हजार जो एक्सेस अमाउंट है ये क्या है? ये गुडविल है, और पहले ही डिसाइड हो गया था कि गुडविल किसको जाएगा? ओल्ड पार्टनर को। अब यहाँ पर दो एंट्रीज बनेंगी। पहली एंट्री बनेगी जिसमें आप ओल्ड पार्टनर्स को गुडविल दोगे, गुडविल डेबिट हो गया चालीस हजार रुपये से, ए कैपिटल क्रेडिट होगा और आर कैपिटल क्रेडिट होगा, और ये गुडविल चालीस हजार की उनके रेशो के हिसाब से मिलेगी, five upon eight, three upon eight. ये हो गया यहाँ पर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और fifteen thousand to record goodwill to the old partners. और दूसरी एंट्री के अंदर आपने एडमिशन रिकॉर्ड करना है, कैश डेबिट हो गया और नए पार्टनर का कैपिटल क्रेडिट होगा, अमाउंट आएगा जितना उसने इन्वेस्ट किया, अमाउंट आएगा जितना उसने इन्वेस्ट किया। तो ये हो गया जी फर्स्ट केस जिसमें गुडविल की बातें हमने सॉल्व की हैं। अब इसी सवाल का सेकंड केस भी पढ़ लेते हैं, क्या लिखा हुआ है। Masood invest twenty thousand, the total capital is to be increase by Masood's investment. Masood साहब ने बीस हजार इन्वेस्ट किए हैं और जो टोटल कैपिटल है वो नए पार्टनर की इन्वेस्टमेंट से बनेगा, बढ़ेगा, तो ये होगा बोनस मेथड। ठीक है जी, और बोनस मेथड हमने आइडेंटिफाई कर लिया कि बोनस मेथड है। तो सबसे पहले यहाँ पर कंप्यूटेशन के स्टेप्स याद रखिएगा। ओल्ड पार्टनर कैपिटल अस्सी हजार रुपये ऐड होगा new partner invest, new partner ने इन्वेस्ट किए बीस हजार रुपये, फर्म का टोटल कैपिटल आ गया एक लाख रुपए। अब यहाँ पे मसूद का जो इंटरेस्ट बनता है इस एक लाख रुपए के अंदर वन फोर्थ वो बनता है पच्चीस हजार रुपये, जबकि मसूद ने जो इन्वेस्ट किया था, मसूद ने जो इन्वेस्ट किया वो सवाल में मौजूद है बीस हजार रुपये, ट्वेंटी थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट है।
इंटरेस्ट ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कम, तो पाँच हज़ार रुपये का बोनस टू न्यू पार्टनर या Masood, bonus to new partner या मसूद। एंट्री देख लीजिएगा। सबसे पहले कैश डेबिट होगा, कितने से? जितना नए पार्टनर ने इन्वेस्ट किया। नए पार्टनर का कैपिटल क्रेडिट होगा कितने से? जितना उसको इंटरेस्ट मिला। और बाकी का अमाउंट जो बोनस जा रहा है एम को, वो ए और आर अपना कैपिटल कम करेंगे, ए और आर अपना कैपिटल कम करेंगे और डिस्ट्रीब्यूशन उनके रेशो के हिसाब से होगी, डिस्ट्रीब्यूशन उनके रेशो के हिसाब से होगी। तो that will be five thousand का जो बोनस है, five upon eight three one two five और five thousand multiply by three upon eight equals to one eight seven five. ये हो गया सेकंड केस जो कि बोनस का केस था। ठीक है जी, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट सवाल यहाँ पर क्या है। नेक्स्ट सवाल जी क्वेश्चन नंबर फाइव, लिक्विडेशन के चैप्टर का सवाल है ये। और लिक्विडेशन में याद रखिएगा कि लिक्विडेशन का प्रोसेस क्या होता है कि सबसे पहले आप एसेट्स को सेल करते हो, दूसरे नंबर पे आप जो हैं वो लाइबिलिटीज को पे करते हैं, तीसरे नंबर के ऊपर आप जो है वो प्रॉफिट या लॉस जो भी हुआ होता है एसेट्स को बेचने पर उसको आप क्लोज करते हो पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में, और आखिर में पार्टनर्स का बच जाने वाला पैसा उनको आप वापस कर देते हो। इसमें सॉल्वेंट इंसॉल्वेंट की केस भी आती है कि अगर आपके पास जो है वो कैपिटल डेफिशिएंसी हो, यानी किसी पार्टनर का लॉस का हिस्सा ज़्यादा और उसका कैपिटल का हिस्सा कम हो, तो वो पार्टनर कैपिटल डेफिशिएंट कहलाता है। और कैपिटल डेफिशिएंसी की केस के अंदर दो बातें पॉसिबल होती हैं कि या तो पार्टनर अपना लॉस खुद भर सकता है या नहीं भर सकता। अगर खुद भर सकता है तो वो सॉल्वेंट पार्टनर होगा, और अगर नहीं भर सकता तो फिर वो इनसॉल्वेंट पार्टनर कहलाता है। ठीक है जी, और यहाँ पे सवाल शुरू करते हैं सबसे पहले। The partners who own the Quick Company, business का नाम मेंशन है, have agreed to liquidate the partnership. A balance sheet as at March 31st, 2021 is shown here. The partners share profit and losses equally. और partners जो हैं profit loss equal distribute करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ है, उस क्वेश्चन मार्क का सोल्यूशन सिंपल सा है। यहाँ पर भी वैल्यू गिवन नहीं है, तो अकाउंट पेबल की भी वैल्यू गिवन नहीं है, तो ये अमाउंट चार लाख रुपए यहाँ पर मेंशन है। अगर ये चार लाख रुपए है तो बीस हजार में ऐसा क्या ऐड हुआ कि ये चार लाख आ गया, तो अदर एसेट का अमाउंट हमने कैलकुलेट कर लिया तीन लाख अस्सी हजार रुपए। अदर एसेट का अमाउंट यहाँ पर कैलकुलेट हो गया तीन लाख अस्सी हजार रुपए। उसके बाद अगर ये चार लाख रुपए है टोटल एसेट्स हैं, तो सेम तरीके से टोटल इक्विटीज यहाँ पर जो है वो भी चार लाख होंगी। और लायबिलिटीज की बात करें तो लायबिलिटीज आप अगर इसमें से माइनस कर दो, चार लाख रुपए के टोटल कैपिटल में से अगर आप एक लाख बीस हज़ार और इसके अलावा एक लाख बीस हज़ार पार्टनर्स की जो टोटल इन्वेस्टमेंट वो माइनस कर दें तो एक लाख साठ हज़ार रुपये, एक लाख साठ हज़ार रुपये यहाँ पर अमाउंट आ जाएगा। ठीक है जी, एक लाख साठ हज़ार का अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा। तो तीन लाख अस्सी हज़ार रुपए के अदर एसेट्स हैं, थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ हुआ है, इसको जरा देख लीजिएगा। तीन लाख अस्सी हज़ार रुपए के अदर एसेट्स हैं, ये एक लाख साठ हज़ार रुपए लाइबिलिटी का अमाउंट है और चार लाख रुपए आपका टोटल एसेट्स और टोटल इक्विटीज बन रही हैं। अच्छा जी, अब तीन लाख अस्सी हज़ार के एसेट्स हैं और यहाँ पर मेंशन है कि give necessary entries assuming that other assets are sold for three lakh twenty thousand और आप अज्यूम करेंगे कि अदर एसेट्स को तीन लाख बीस हजार रुपए पर आपने सेल कर दिया। तो यहाँ पे जी सबसे पहले याद रखिएगा कि कंप्यूटेशन होगी और कंप्यूटेशन में पहले आएंगे other assets, answer is three lakh eighty thousand, जबकि सेलिंग प्राइस तीन लाख बीस हजार है। अदर एसेट्स की वैल्यू ज़्यादा, सेलिंग प्राइस कम, जो डिफरेंस है साठ हज़ार रुपये का वो है loss on sale of assets, loss on sale of assets. अब हम इसकी एंट्री ट्राई करते हैं। हेडिंग आ जाएगी फर्म का नाम जो मेंशन है that is quick company और जर्नल जर्नल। पहली एंट्री जो बनेगी, पहली बात तमाम की तमाम एंट्रीज जो बनेंगी वो आपके पास लिक्विडेशन डेट पर बनेंगी जो सवाल में मौजूद है मार्च 31 2020 का। तो मार्च 31 की फर्स्ट एंट्री जिसके अंदर आपने एसेट्स को सेल करना है वो बनेगी यहाँ पर cash debit three lakh twenty thousand, other assets credit three lakh eighty thousand, और ये जो साठ हज़ार रुपये बीच में डेबिट पर आ रहा है वो रिकॉर्ड होगा रियलाइजेशन के नाम से। और रियलाइजेशन क्या है? रियलाइजेशन एक टेम्परेरी अकाउंट है जो कि सिर्फ और सिर्फ लिक्विडेशन प्रोसेस को पूरा करने के लिए आपको हेल्प करता है। तीसरी एंट्री में हम इसको क्लोज भी कर देते हैं। तो हमने तीन लाख अस्सी हज़ार वाले एसेट्स को तीन लाख बीस हज़ार पे सेल किया, यहाँ पर हमें लॉस हुआ है साठ हज़ार रुपये का। दूसरे नंबर पे हमने लाइबिलिटीज पे करनी है। लाइबिलिटीज पे करेंगे तो अकाउंट पेएबल डेबिट होगा एक लाख साठ हज़ार से और कैश क्रेडिट होगा एक लाख साठ हज़ार से। अकाउंट पेएबल डेबिट होगा एक लाख साठ हज़ार से, कैश क्रेडिट होगा एक लाख साठ हज़ार से। तीसरी एंट्री अगर हम बनाएंगे तो इसमें जो रियलाइजेशन था जो कि डेबिट पे लिखा हुआ है उसको हम क्लोज करके क्रेडिट पे लेके जाएंगे। रियलाइजेशन जो कि डेबिट पे लिखा हुआ है उसको हमने क्लोज किया और क्लोज करके क्रेडिट पे लेकर गए। और इसके अलावा तमाम पार्टनर्स के कैपिटल लॉस क्लोज होने की वजह से कम होकर डेबिट पर आ जाएंगे।
ए कैपिटल डेबिट हुआ, बी कैपिटल डेबिट हुआ, सी कैपिटल डेबिट हुआ। सवाल में मेंशन था कि तमाम इक्वल पार्टनर्स हैं तो ट्वेंटी थाउजेंड ईच लॉस बियर करेंगे। ट्वेंटी थाउजेंड ईच का लॉस बियर किया। ए का कैपिटल एक लाख बीस हजार था, बीस हजार का लॉस हुआ, अपने कैपिटल से कवर कर लेगा। बी का कैपिटल अस्सी हजार रुपये, बीस का लॉस हुआ, अपने कैपिटल से कवर कर लेगा। सी का कैपिटल चालीस हजार रुपये, बीस हजार का लॉस हुआ, अपने कैपिटल से कवर कर लेगा। तो यहाँ पे कोई डेफिशिएंसी वाली बात नहीं आई। आखिर में आपने पार्टनर्स को पैसे पे कर देने, ए कैपिटल, बी कैपिटल और सी कैपिटल, और फर्म के पास से कैश जाएगा। ए का कैपिटल एक लाख बीस हजार रुपये था, उसमें से बीस हजार का लॉस हो गया तो हम इसको वापस करेंगे एक लाख रुपए। बी का कैपिटल अस्सी हजार था, बीस हजार का लॉस हो गया, वापस करेंगे साठ हजार रुपये। सी का कैपिटल चालीस हजार था, बीस हजार का लॉस हुआ, वापस करेंगे बीस हजार रुपये, और फर्म के पास से टोटल कैश जाएगा एक लाख अस्सी हजार रुपये। ये सवाल हमने सही सॉल्व किया है, उसकी कैलकुलेशन देखिएगा। पहले से कैश मौजूद था कितना, बीस हजार रुपये। बीस हजार रुपये में से आपने एसेट्स बेचे हैं यहाँ पर कितने के, तीन लाख बीस हजार रुपये कैश आपके पास आ गया। बीस हजार का कैश पहले से था, तीन लाख बीस हजार का कैश अभी आया, कुल मिला के कैश आपके पास तीन लाख चालीस हजार रुपये का मौजूद है। उस तीन लाख चालीस हजार के कैश में से एक लाख साठ हजार रुपये की आपने लाइबिलिटीज पे कर दी, तो पार्टनर्स को देने के लिए आपके पास बचने चाहिए थे कितने, एक लाख अस्सी हजार। तो इस तरीके से आप इस सवाल को चेक भी कर सकते हैं। नेक्स्ट सवाल देखें जी आप, issuance of shares and debentures के चैप्टर में से ये सवाल है। आपको सिंपल बेसिक बेसिक एंट्रीज इस सवाल में रिक्वायर्ड है। तो सबसे पहले कंपनी का नाम आ जाएगा, आसिफ कंपनी के नाम से सवाल है, आसिफ कंपनी के नाम से सवाल होगा। अच्छा जी, आसिफ कंपनी के नाम से सवाल है और बिजनेस की यहाँ पर हेडिंग आप डाल लें पहले, आसिफ कंपनी के नाम से। पॉइंट नंबर वन पढ़ रहा हूँ। Offered to public 40,000 shares at rupees 10 each. Applications were received for 30,000 shares. As per agreement, the underwriter subscribed for the balance of their shares. The company finalized the allotment है। अंडर सब्सक्रिप्शन का केस है और पार के ऊपर इशुएंस की गई है, अंडर सब्सक्रिप्शन का केस है ये। तो सबसे पहले ऑफर किए गए हैं चालीस हजार रुपए, चालीस हजार एप्लीकेशन है, एप्लीकेशन सिर्फ आपके पास तीस हजार आई है, बाकी के दस हजार जो है वो अंडर राइटर लेगा। एप्लीकेशन रिसीव करने की एंट्री, बैंक डेबिट होगा, शेयर एप्लीकेशन क्रेडिट होगा। To record application received, amount आएगा फोर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड जितनी एप्लीकेशन आई हैं, मल्टीप्लाई बाय इशू वैल्यू, तो तीन लाख रुपए का अमाउंट बनता है। सेकेंड एंट्री बनेगी अलॉटमेंट की। अलॉटमेंट की फिक्स एंट्री होती है क्या, शेयर एप्लीकेशन डेबिट होगा, शेयर कैपिटल क्रेडिट होगा। कितनी एप्लीकेशन आई थी, तीन लाख तीस हजार, तीस हजार आई थी और दस के हिसाब से दस रुपये क्या है, कैपिटल के लिए पार वैल्यू है दस रुपये और एप्लीकेशन के लिए इशू वैल्यू है तीन लाख रुपए। ऑफर की गई थी चालीस हजार, एप्लीकेशन आई तीस हजार, बाकी की दस हजार अंडर राइटर लेगा और जब अंडर राइटर एप्लीकेशंस लेगा तो डायरेक्टली बैंक में पैसे जमा करवाएगा और बदले में आप उनको शेयर्स इशू कर दोगे। दस हजार एप्लीकेशंस अंडर राइटर लेगा दस रुपए के हिसाब से, तो ये बन जाएंगे अमाउंट एक लाख रुपए। अमाउंट आ गया एक लाख रुपए। तो ये पॉइंट नंबर वन की तीन एंट्रीज हमने देख ली यहाँ पर। पॉइंट नंबर टू देखिएगा क्या है, purchase land for rupees one lakh eighty thousand, एक लाख अस्सी हजार रुपए की आपने लैंड ली है और in consideration issued shares at the market value of twelve each, और बदले में आपने शेयर्स इशू किए हैं जिनकी मार्केट में बारह रुपए प्राइस है। ये नहीं बताया कि शेयर्स कितने इशू किए हैं, अलबत्ता ये बता दिया कि मार्केट में उनकी प्राइस बारह रुपए है। तो सबसे पहले देखें आपने परचेज की है, लैंड परचेज की है, तो लैंड डेबिट होगा एक लाख अस्सी हजार रुपए से। शेयर्स इशू किए तो शेयर कैपिटल क्रेडिट होगा। मार्केट में शेयर की वैल्यू बारह रुपए है तो शेयर कैपिटल के साथ शेयर प्रीमियम भी रिकॉर्ड होगा। अब हमें एक चीज देखनी पड़ेगी कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने दिए हैं, तो एक लाख अस्सी हजार बारह रुपए के हिसाब से पंद्रह हजार शेयर्स बनते हैं। मल्टीप्लाई बाय टेन करेंगे फिफ्टीन थाउजेंड को तो डेढ़ लाख रुपए का शेयर कैपिटल का अमाउंट और दो से मल्टीप्लाई करके तीस हजार रुपये शेयर प्रीमियम का अमाउंट आ जाएगा। टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो शेयर कैपिटल का अमाउंट आया और टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो शेयर प्रीमियम का अमाउंट आ जाएगा। तो इस तरीके से लैंड डेबिट हो गया। लैंड डेबिट होने के बाद शेयर कैपिटल यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है और इसके अलावा जो है वो आपके पास शेयर प्रीमियम भी क्रेडिट होगा। ठीक है जी, नेक्स्ट पार्ट देखें क्या, थर्ड एंट्री आप देखते हैं। In consideration of the services of promoters, the company issued 8,000 shares of rupees 10 each share has a market value of 12.50. Promoters को शेयर्स दे रहे हैं जी, और हमने ये क्या चीज़ पढ़ी हुई थी कि पॉइंट नंबर फाइव देख लेते हैं। प्रोमोटर्स को जब भी शेयर्स दिए जाएंगे तो रिकॉर्ड प्रिलिमिनरी एक्सपेंस के नाम से होगा, रिकॉर्ड प्रिलिमिनरी एक्सपेंस के नाम से होगा। शेयर्स इशू करेंगे तो शेयर कैपिटल क्रेडिट होगा। दस का शेयर साढ़े बारह का दे रहे हैं तो शेयर प्रीमियम क्रेडिट होगा।
आठ हज़ार शेयर्स हैं, एक्सपेंस के लिए multiply by twelve point five, capital multiply by ten और प्रीमियम मल्टीप्लाई होगा टू पॉइंट फाइव से, प्रीमियम मल्टीप्लाई होगा टू पॉइंट फाइव से। तो eight thousand shares multiply by twelve point five equals to one lakh rupees. एक लाख रुपए आपके पास शेयर कैपिटल का अमाउंट आया, एटी थाउजेंड शेयर सॉरी एक लाख रुपए प्रीमियम एक्सपेंस का अमाउंट आया, एटी थाउजेंड शेयर कैपिटल का अमाउंट आया और ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पर शेयर प्रीमियम का अमाउंट आ गया। ये एंट्री बन गई है। लास्ट पॉइंट इस सवाल का है क्या, रिसीव किए कितने, एक लाख नब्बे हजार रुपए against issuance of two thousand twelve percent debentures of rupees hundred each. तो सबसे पहली बात ये कि अगर आपने दो हज़ार डिबेंचर इशू किए हैं और एक लाख नब्बे हज़ार आपको मिल रहे हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आपने जो इशुएंस की है वो इशुएंस डिस्काउंट पर हुई है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो एंट्री आएगी उसमें कैश डेबिट हो जाएगा एक लाख नब्बे हज़ार रुपये से। कैश आया कितना, एक लाख नब्बे हज़ार रुपये। ये पॉइंट नंबर सिक्स हो जाएगा, फोर वाला पॉइंट जो है। और डिबेंचर्स आपने इशू किए हैं तो डिबेंचर जब भी इशू किए गए दो हज़ार डिबेंचर सौ रुपये के हिसाब से अमाउंट बनता है दो लाख रुपए। तो दस हज़ार जो बीच में आ रहा है वो दस हज़ार क्या है, that is debenture discount, debenture discount. और अब ये सौ वाला डिबेंचर जो आपने इशू किया वो वापस लेंगे एक सौ दस पे, तो दस रुपए का लॉस भी हुआ। तो जो दो हज़ार डिबेंचर पर दस रुपए के हिसाब से लॉस हुआ वो लॉस ऑन डिबेंचर है। Two thousand multiply by ten that is twenty thousand, और जितना लॉस होगा उतना ही रिडम्पशन प्रीमियम होगा, जितना लॉस होगा उतना ही रिडम्पशन प्रीमियम भी आएगा। आंसर इज ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है जी, तो कैश डेबिट हो गया एक लाख नब्बे हजार रुपए से, डिबेंचर डिस्काउंट हुआ एक दस हजार रुपए का, क्योंकि दो लाख रुपए मिलने चाहिए थे, आपको एक लाख नब्बे हजार मिले हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि दस हजार रुपए का डिस्काउंट था डिबेंचर्स पर, और सौ का डिबेंचर वापस एक सौ दस रुपए के हिसाब से होगा, यानी हर डिबेंचर पे दस रुपए का लॉस होगा, और दो हजार डिबेंचर पे लॉस बनता है बीस हजार। जितना लॉस हुआ उतना ही डिबेंचर रिडम्पशन भी आएगा, जितना आपने लॉस डेबिट पे लिखा उतना ही डिबेंचर रिडम्पशन सॉरी उतना ही रिडम्पशन प्रीमियम जो है वो भी अमाउंट यहाँ पर आपके पास क्रेडिट पर आ जाएगा। तो ये हमारा इशुएंस ऑफ शेयर्स वाला पार्ट जो है वो क्वेश्चन भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया।
To issue debentures at discount and redeemable at rupees 110। ठीक है जी, ये इसकी नरेशन भी हो गई है। नेक्स्ट पार्ट है जी, सेक्शन सी पर आ जाएं और सेक्शन सी के अंदर आपके पास जो है वो दो पार्ट्स आपको मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन होगा पेपर का, उसके दो पार्ट्स होंगे, उन दो पार्ट्स में से कोई एक पार्ट आपको सॉल्व करना है और ट्वेंटी मार्क्स का वो पार्ट आपको मार्क्स दिलाएगा, ट्वेंटी मार्क्स आपको वो पार्ट दिलाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन ए की बात करते हैं। यहाँ पर डेप्रिसिएशन के चैप्टर से ये पार्ट दिया गया है, कोई कंफर्मेशन नहीं होती है इसके अंदर कि किस चैप्टर से सवाल आएगा, किसी भी चैप्टर से सेक्शन सी में सवाल आ सकता है। ज़्यादा चांस यही है कि डेप्रिसिएशन और सिंगल एंट्री से आएगा, अलबत्ता बाकी चैप्टर्स भी इसके लिए इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। Sana Limited purchase a machine on April thirtieth two thousand nineteen, April thirtieth two thousand nineteen at a cost of three lakh twenty five thousand with an estimated life of ten year, life years में टेन ईयर है, स्क्रैप वैल्यू पच्चीस हजार रुपये है। The machine had a working life fifty thousand hours की है और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यूनिट है। तीन तरीके की लाइफ आपको सवाल में गिवन है, एक लाइफ आपके पास ईयर्स में है, एक लाइफ आपके पास वर्किंग आवर में है और एक लाइफ यूनिट्स में है। The company's accounting year ends on December 31. During the year 2019, the machine worked 4,000 hours and produced 12,000 units. And during the year 2020, it worked for 6,000 hours and produced 16,000 units. तो आपको दो साल का डाटा गिवन है और दो साल के डाटा में आपके पास लाइफ ईयर्स में भी है, वर्किंग आवर्स में भी है और प्रोडक्शन यूनिट में भी है। Compute depreciation expense <clears throat> on December 31, 2019 and 20 under the following method. Straight line method है, working hour method है और unit of output method है। आपको दो साल का डेप्रिसिएशन निकालना है। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर जी, एक एक करके पार्ट सॉल्व करते हैं। सबसे पहले हम सॉल्व करते हैं स्ट्रेट लाइन मेथड को। Formula annual depreciation equals to cost minus scrap value divided by life in years है। कॉस्ट थी जी तीन लाख पच्चीस हजार रुपये, स्क्रैप वैल्यू पच्चीस हजार रुपये और लाइफ यहाँ पर थी पाँच साल की। लाइफ यहाँ पर गिवन है टेन इयर्स की, दस साल की लाइफ है।
ऊपर माइनस किया तीन लाख रुपए आ रहा है, दस से डिवाइड किया तो एनुअल डेप्रीसिएशन थर्टी थाउजेंड। ठीक है जी। अब हमने दो साल का डेप्रिसिएशन निकालना है, एक नाइनटीन का और एक ट्वेंटी का। तीस हजार रुपये साल भर की डेप्रिसिएशन बनती है। हमने पहले साल में सिर्फ एट मंथ्स यूज किया है। अब ये एट मंथ्स कहाँ से आ गया? आप चेक करिएगा डेट क्या थी, अप्रैल थर्टीएथ है, तो अप्रैल काउंट नहीं होगा, तो मई से काउंट करेंगे और ये एट मंथ्स बनते हैं। तो थर्टी थाउजेंड का अगर हम एट मंथ्स पे डिवाइड करें आंसर will be twenty thousand. तो पहले साल की स्ट्रेट लाइन मेथड के मुताबिक डेप्रीसिएशन बीस हज़ार रुपये आ रही है और बीस में क्योंकि आपने पूरा साल यूज़ किया था तो ये thirty thousand as it is रहेगी। सवाल की अगर दूसरी रिक्वायरमेंट पढ़े, एडजस्टिंग और एंट्री बनानी है उन्नीस की स्ट्रेट लाइन मेथड में, क्लोजिंग बनानी है बीस की वर्किंग आवर मेथड में। तो अगर मैं इसी के साथ ऐड कर दूं दिसंबर थर्टी वन दो हज़ार उन्नीस की एडजस्टिंग एंट्री पूछ रहा है वो, और मेथड स्ट्रेट लाइन वाला यूज करना है, तो डेप्रीसिएशन एक्सपेंस डेबिट और allowance for depreciation credit to adjust depreciation expense, to adjust depreciation expense. और उन्नीस का अमाउंट था बीस हजार रुपये, उन्नीस का अमाउंट आ रहा था बीस हजार रुपये। ठीक है जी। अब हम इसी का सेकंड पार्ट सॉल्व कर रहे हैं जो कि वर्किंग आवर से। वर्किंग आवर में formula per hour equals to cost minus scrap value divided by life in hours. Cost given थी three twenty five thousand, scrap value twenty five thousand है और आवर्स में लाइफ गिवन है यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड, आवर्स में लाइफ गिवन है फिफ्टी थाउजेंड। ऊपर बच रहे हैं तीन लाख रुपए, डिवाइड किया फिफ्टी थाउजेंड से तो पर आवर का डेप्रीसिएशन रुपीज सिक्स आ रहा है, छः रुपये पर आवर। दो हज़ार उन्नीस में आपने 4000 घंटे काम किया, मशीन ने 4000 घंटे काम किया, छः रुपये के हिसाब से डेप्रीसिएशन बनता है चौबीस हज़ार। दो हज़ार बीस में मशीन ने छः हज़ार घंटे काम किया, छः रुपये के हिसाब से डेप्रीसिएशन बनता है छत्तीस हज़ार रुपये। याद रखिएगा कि वर्किंग आवर मेथड में टाइम के हिसाब से डिवाइड नहीं करते, भले एट मंथ्स हुए थे इस मशीन को लिए हुए, पर वर्किंग आवर मेथड में और प्रोडक्शन यूनिट मेथड के अंदर कभी भी टाइम पे डिवाइड नहीं करते। ठीक है जी, नेक्स्ट देखें। इसी सवाल की एक रिक्वायरमेंट और थी कि आपने वर्किंग आवर मेथड के हिसाब से क्लोजिंग एंट्री भी बनानी है। तो दिसंबर थर्टी वन और क्लोजिंग एंट्री 2020-20 की है, that is income summary debit, depreciation expense credit, और अमाउंट यहाँ पर आएगा 2020-20 का thirty six thousand to close depreciation expense, to close depreciation expense. Next, इसी सवाल को एक मरतबा दोबारा सॉल्व करना है और अब जो सॉल्व करना है वो हमने सॉल्व करना है प्रोडक्शन यूनिट मेथड के हिसाब से। मेथड इज थर्ड वन, तीसरा मेथड है प्रोडक्शन यूनिट, और जो लाइफ थी प्रोडक्शन यूनिट की वो सवाल में मेंशन थी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड यूनिट्स, और उन्नीस के अंदर बारह हज़ार और बीस के अंदर सोलह हज़ार यूनिट बनाए। तो सबसे पहले प्रोडक्शन यूनिट मेथड में देखिएगा जी कि फॉर्मूला क्या बनेगा, per unit equals to cost minus scrap value divided by life in units. Cost यहाँ पर गिवन है three lakh twenty five thousand, scrap value given है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और यूनिट्स गिवन है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। ऊपर बच रहा है तीन लाख रुपए, ऊपर बच रहे हैं तीन लाख रुपए और नीचे डिवाइड कर रहे हैं हम इसको वन फिफ्टी थाउजेंड से, तो ये आ जाएगा रुपीज़ टू। डेप्रीसिएशन आपके पास पर यूनिट डेप्रीसिएशन रुपीज़ टू। अब इसमें हम डेप्रीसिएशन कैलकुलेट करते हैं दो हज़ार उन्नीस में और दो हज़ार बीस में। उन्नीस में बारह हज़ार यूनिट थे दो रुपये के हिसाब से, चौबीस हज़ार। बीस में सोलह हज़ार यूनिट है दो रुपये के हिसाब से, अमाउंट बना बत्तीस हज़ार रुपये।
अमाउंट बन गया यहाँ पर बत्तीस हज़ार। उन्नीस में मशीन ने वर्क किया था बारह हज़ार घंटे, बीस में वर्क किया सोलह हज़ार घंटे, अमाउंट यहाँ पर आ गया थर्टी टू थाउजेंड। ठीक है, ये हमारा सेक्शन सी का जो पहला पार्ट है वो हमने कंप्लीट कर लिया। दो में से एक पार्ट करने, पहला पार्ट डेप्रिसिएशन का हमने कंप्लीट कर लिया। सेक्शन सी सेक्शन सी के अंदर जो है आपके पास बी पार्ट यहाँ पर है और बी पार्ट के अंदर जो है वो सिंगल एंट्री का सवाल है और सिंगल एंट्री के अंदर आपके पास अगर सेक्शन बी में सवाल आएगा सिंगल एंट्री का तो मोस्ट पॉसिबली वो आपसे या तो सिर्फ स्टेटमेंट प्रॉफिट लॉस पूछेगा या सिर्फ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स पूछेगा। लेकिन अगर यही इस चैप्टर में से सेक्शन सी में सवाल आएगा तो सवाल कुछ इस तरीके का होगा जिसमें प्रॉफिट लॉस भी आ रहा होगा और अफेयर्स भी आ रहा होगा। तो ये सवाल सॉल्व करते हैं जी, सेक्शन सी का सवाल है। आ, सवाल में रिक्वायरमेंट पढ़े क्या क्या है, कंप्यूट कैपिटल एट एंड कैसे कैलकुलेट होगा, एसेट्स में से लायबिलिटीज को माइनस करना है, कंप्यूटेशन आपने शो करनी है, prepare statement of profit and loss और आखिर में स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बताना है। तो सबसे पहली रिक्वायरमेंट जो होगी that will be calculation of capital at end. सबसे पहले आपने कैलकुलेट करना है यहाँ पर कैपिटल एट एंड। देखते हैं जी कैसे कैलकुलेट होगा। Mr. Asim started a business on January 1, 2020 with an investment of rupees two lakh fifty thousand. किस चीज का अमाउंट है ये? कैपिटल एट स्टार्ट का। ये अमाउंट आपके पास आ गया कैपिटल एट स्टार्ट का। उसके बाद and maintains his accounting record on single entry basis on December 31, 2020. साल के आखिर की बातें हो रही हैं। एसेट्स दिसंबर 31। अच्छा जी, उसमें कैश गिवन है 85,000 का। इसके अलावा अकाउंट रिसीवेबल है that is for 90,000। Merchandise है एक लाख बीस हजार रुपये। ऑफिस इक्विपमेंट है अस्सी हजार रुपये का और अकाउंट पेबल है पैंतीस हजार रुपये। अब क्योंकि अकाउंट पेबल है ना, तो पहले हम तमाम एसेट्स को ऐड कर लेते हैं, टोटल एसेट्स, फिर उसमें से हम लाइबिलिटीज लेस करेंगे और एक ही लाइबिलिटी है that is account payable. Amount account payable का गिवन है यहाँ पे thirty five thousand. Capital at start ढाई लाख रुपए का था, अभी हम लोग कंप्यूट कर रहे हैं यहाँ पर कैपिटल एट एंड। एसेट्स को हम ऐड कर लेते हैं यहाँ पे eighty five thousand plus ninety thousand plus one twenty thousand plus eighty thousand equals to three seventy five Minus thirty five thousand equals to three lakh forty thousand. Capital at end का अमाउंट आ गया तीन लाख चालीस हजार रुपए। अब हमने नेक्स्ट जो पार्ट करना है that is for statement of profit loss. सबसे पहले फॉर्मेट याद रखिएगा कि स्टेटमेंट प्रॉफिट लॉस के फॉर्मेट के अंदर नंबर वन पहले हेडिंग आएगी, बिजनेस का नाम आएगा और स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट लॉस की हेडिंग आएगी फॉर द ईयर एंडेड या for the period ended, depend करता है कि कितने अरसे का सवाल आपसे पूछा जा रहा है, उसके ऊपर आप हेडिंग लिख लोगे। उसके बाद रुपीस के दो कॉलम बन जाएंगे। सबसे पहले स्टेप में आपने अनएडजस्टेड प्रॉफिट निकालना है और अनएडजस्टेड प्रॉफिट आएगा कैपिटल एट एंड में, ड्रॉइंग को ऐड करेंगे, कैपिटल एट स्टार्ट को और एडिशनल इन्वेस्टमेंट को लेस करेंगे तो अनएडजस्टेड प्रॉफिट आ जाएगा। इसके अलावा कुछ चीजें लेस होंगी, कुछ चीजें ऐड होंगी। जो चीजें लेस होंगी इसमें डेप्रिसिएशन, बैड डेट, ज़कात, अक्रूड एक्सपेंस, अनपेड आउटस्टैंडिंग और इंश्योरेंस एक्सपायर्ड वाली, इनकम अनअर्न्ड वाली और सप्लाईज यूज्ड वाली, ये अमाउंट्स जो हैं अगर आपके पास सवाल में होंगे तो उनको आपने लेस करना है। और बैंक प्रॉफिट है, अक्रूड इनकम है और प्रीपेड अगर होगा तो वो यहाँ पर ऐड होगा, तो स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस बन जाएगी। पढ़ते हैं जी, कैपिटल एट एंड हमारे पास आ गया है तीन लाख चालीस हजार का। उसके बाद during the year withdrew five thousand per month, जनवरी में बिजनेस स्टार्ट हुआ, दिसंबर थर्टी वन की बात कर रहे हैं तो मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व होगा और स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और लॉस में ये साठ हजार रुपए ऐड हो जाएंगे ड्रॉइंग के नाम पर। And made an additional investment of rupees fifty thousand, ये अमाउंट टोटल कैपिटल में से कैपिटल स्टार्ट के साथ लेस होगा। डेप्रीसिएशन ऑफिस इक्विपमेंट की एस्टिमेट की गई दस परसेंट की और बैड डेट एस्टिमेट किया गया पांच परसेंट का। याद रखिएगा कि डेप्रीसिएशन टाइम के हिसाब से डिवाइड होता है, जबकि बैड डेट कभी भी टाइम के हिसाब से डिवाइड नहीं होता। ये पॉइंट याद रखिएगा कि डेप्रीसिएशन डिवाइड होगा पर पॉइंट के हिसाब से, लेकिन आपके पास जो है लेकिन जो है आपके पास बैड डेट जो है वो टाइम के हिसाब से डिवाइड नहीं होता। अच्छा जी, अब इसके बाद ये डेप्रीसिएशन का अमाउंट भी आ गया, बैड डेट का अमाउंट भी आ गया, दोनों ही जो है आपके पास से लेस होने हैं। उसके बाद अक्रूड सैलरी छह हजार रुपये है, ये भी लेस होगा, और प्रीपेड इंश्योरेंस पैंतीस सौ रुपये ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो सवाल यहाँ पे सॉल्व करते हैं जी, आसिम के नाम से सवाल है, हेडिंग में यहाँ पे लिखता हूँ पहले प्रॉफिट एंड लॉस की। आसिम के नाम से सवाल है, बना क्या रहे हैं यहाँ पर स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट और loss for the year ended, क्योंकि पूरा साल है तो for the year ended December thirty one two thousand twenty है। ठीक है जी, अब इसके हमने दो कॉलम यहाँ पे ड्रॉ करने और दोनों कॉलम रुपीस के कॉलम है।
सबसे पहले कैपिटल एट एंड आएगा जो कि तीन लाख चालीस हजार कैलकुलेट किया, इसमें ऐड होगा ड्राइंग फाइव थाउजेंड पर मंथ है तो मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करेंगे क्योंकि पूरा साल है, साठ हजार रुपये हो गया। टोटल अमाउंट चार लाख रुपए, ये चार लाख रुपए टोटल कैपिटल आ गया। इसमें से लेस होगा दो चीजें, एक कैपिटल एट स्टार्ट सवाल में गिवन था ढाई लाख रुपए, और होगा लेस एडिशनल इन्वेस्टमेंट सवाल में गिवन है पचास हजार रुपए। टोटल यहां से तीन लाख रुपए लेस हो रहा है, आंसर विल बी एक लाख रुपए। क्या है ये? अनएडजस्टेड प्रॉफिट, ये आ गया अनएडजस्टेड प्रॉफिट। अब इसमें से कुछ चीजें लेस होनी है, कुछ चीजें ऐड होनी है, तो आपको पता होना चाहिए कि क्या लेस होगा और क्या ऐड होगा। डेप्रीसिएशन हमारे सवाल के मुताबिक डेप्रीसिएशन, बैड डेट और अक्रूड सैलरी, ये लेस हो रहा है, पहले लेस कर लेते हैं। लेस करेंगे डेप्रीसिएशन जो कि इक्विपमेंट की वैल्यू का टेन परसेंट है, और इक्विपमेंट यहाँ पर मौजूद था अस्सी हज़ार रुपये का, अस्सी हज़ार रुपये का टेन परसेंट, आठ हज़ार रुपये डेप्रीसिएशन आ गया। बैड डेट्स की बात करें तो बैड डेट्स के बारे में सवाल में मेंशन है कि वो पाँच परसेंट है अकाउंट रिसीवेबल का। अकाउंट रिसीवेबल नब्बे हज़ार रुपये हैं, तो नब्बे हज़ार रुपये का पाँच परसेंट चार हज़ार पाँच सौ। और तीसरी चीज़ जो लेस हो रही है वो है अक्रूड सैलरीज, जिसका अमाउंट है छः हज़ार रुपये। तीसरी चीज़ जो लेस होगी वो अक्रूड सैलरी लेस होगी और अमाउंट उसका गिवन है यहाँ पर छः हज़ार रुपये। इसके अलावा कोई और चीज़ लेस नहीं हो रही, तो जो चीज़ें लेस हो रही हैं पहले सिर्फ उन्हीं को हम देखते हैं। टोटल अमाउंट यहाँ से लेस होगा अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये, छः हज़ार, चार हज़ार पाँच सौ और आठ हज़ार। टोटल अमाउंट यहाँ से लेस होगा अठारह हज़ार पाँच सौ। ऊपर मौजूद अनएडजस्टेड प्रॉफिट एक लाख रुपए में से अठारह हज़ार पाँच सौ लेस किया तो आंसर बच रहा है eighty one thousand five hundred. Add करेंगे प्रीपेड रेंट है, अमाउंट प्रीपेड इंश्योरेंस है, अमाउंट है थर्टी फाइव हंड्रेड का, अमाउंट है थर्टी फाइव हंड्रेड का। तो फाइनल जो आ गया आपके पास एडजस्टेड प्रॉफिट ये आ रहा है 85,000, ये अमाउंट आ गया 85,000 का। सवाल का आधा हिस्सा हमने कर लिया, प्रॉफिट लॉस बन गया। अच्छा जी, अब इस सवाल में देखिए जो सेकंड हाफ हमने करना है इस चैप्टर का, इस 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 क्वेश्चन का लास्ट पार्ट जो है that is statement of affairs. तो उसके अंदर हमें एसेट्स चाहिए, लाइबिलिटीज चाहिए और इक्विटीज चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले देखो कैपिटल एट स्टार्ट, ये कहाँ पर आएगा, ओनर इक्विटी में। इसके बाद कैपिटल एट एंड आपने जो कंप्यूट किया ये स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में कहीं पर भी नहीं आता, वो अपना खुद कैलकुलेट होगा। कैश करंट एसेट है 85,000 का, रिसीवेबल करंट एसेट है जिसमें से आपने बैड डेट्स को लेस करना है, इन्वेंट्री करंट एसेट है जिसमें आप 1,20,000 लिखोगे, इक्विपमेंट का अमाउंट 80,000 का नॉन करंट एसेट है जिसमें से डेप्रीसिएशन लेस होगा, अकाउंट पेबल करंट लायबिलिटी है, ड्राइंग का अमाउंट ओनर इक्विटी से लेस होगा। इसके अलावा आपके पास जो एडिशनल इन्वेस्टमेंट है वो ओनर इक्विटी में ऐड होगा, ड्राइंग ओनर इक्विटी से लेस होगा और एडिशनल इन्वेस्टमेंट ओनर इक्विटी में ऐड होगा। हमने प्रॉफिट कैलकुलेट किया है वो भी ओनर इक्विटी में ऐड होगा। डेप्रीसिएशन इक्विपमेंट में से लेस होगा, बैड डेट जो है वो अकाउंट रिसीवेबल में से लेस होगा, अक्रूड सैलरी करंट लायबिलिटी जबकि प्रीपेड इंश्योरेंस करंट एसेट है। तो सबसे पहले अगर मैं सिर्फ करंट एसेट्स की बात करूं तो करंट एसेट्स के अंदर अगर चेक करो यहाँ पर क्या कुछ आ रहा है। देखो सबसे पहले करंट एसेट्स की बात करें तो करंट एसेट्स में आपके पास कैश है, अकाउंट रिसीवेबल है जिसमें से आपने बैड डेट्स को लेस करना है, मर्चेंडाइज है और चौथा करंट एसेट यहाँ पर प्रीपेड इंश्योरेंस है। फॉर्मेट याद रखिएगा, दो साइड्स पे बनेंगी, एक साइड एसेट्स की होगी, एक साइड इक्विटी की होगी। डेट लिखने का तरीका एज ऑन दिसंबर 31 होगा, जैसे प्रॉफिट लॉस में फॉर द ईयर होता है, यहाँ पर एज ऑन होगा। पहले हम मेंशन करेंगे करंट एसेट्स को, और करंट एसेट्स में सबसे पहले कैश आएगा दैट इज 85,000। उसके बाद अकाउंट रिसीवेबल आएगा, अमाउंट 90,000 है, जिसमें से लेस होगा बैड डेट्स। हमने प्रॉफिट लॉस में कैलकुलेट किया था 4,500, लेस किया 85,500 आ गया। इसके बाद एक और करंट एसेट है जो है मर्चेंडाइज 1,20,000 रुपए का। एक और करंट एसेट है प्रीपेड इंश्योरेंस, अमाउंट था 3,500 का। ये हमने करंट एसेट्स पूरे लिखनी है। अब करंट एसेट्स के बाद बारी होगी नॉन करंट एसेट्स की, और नॉन करंट एसेट हमारे पास सिर्फ एक ही था, दैट इज इक्विपमेंट।
जो कि अस्सी हज़ार रुपये, और लेस करेंगे इसमें से हम डेप्रीसिएशन कैलकुलेट की थी टेन परसेंट के हिसाब से आठ हज़ार रुपये, तो ये आ गया seventy two thousand. Asset side हमारी पूरी हो गई जी। उसके बाद हम बात करते हैं करंट लाइबिलिटीज़ की। हेडिंग आएगी यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज़। दो करंट लाइबिलिटीज़ हैं, कौन कौन सी? एक है अकाउंट पेबल जो कि थी सवाल में थर्टी फाइव थाउजेंड, और एक और करंट लाइबिलिटी है अक्रूड सैलरीज छः हज़ार रुपये। सवाल में कोई नॉन करंट एस लाइबिलिटी नहीं है, होती तो वो भी लिख लेते, नहीं है तो डायरेक्टली हम जाएंगे ओनर्स इक्विटी पर। पहले आएगा कैपिटल स्टार्ट जो गिवन है ढाई लाख रुपए, इसमें ऐड होगा एडिशनल इन्वेस्टमेंट जो सवाल में मौजूद थी पचास हजार रुपये। एक चीज और ऐड होगी that is profit जो अभी हमने कैलकुलेट किया था और वो था एटी फाइव थाउजेंड। ये तीन चीजें ऐड हो रही हैं, ऐड किया थ्री एटी फाइव थाउजेंड आ गया। इसमें से लेस होगा ड्राइंग साठ हजार रुपये का, जो बचेगा, जो अमाउंट बच रहा है वो है कैपिटल एट एंड, और अमाउंट आ रहा है तीन लाख पच्चीस हजार रुपये का। अमाउंट आएगा तीन लाख पच्चीस हजार। आखिर में हमने टोटल करना है और दोनों साइड्स जो हैं वो यहाँ पर इक्वल होनी चाहिए। कौन कौन सी साइड्स है दोनों? एक टोटल एसेट्स है और एक टोटल इक्विटीज की आएगी। अब एक चीज समझो यहाँ पे कि सबसे पहले देखो, हमने इससे पहले भी कैपिटल एट एंड कैलकुलेट किया था, वो कैलकुलेट हुआ था कितना, तीन लाख चालीस हजार। पर अब जो हम स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बना रहे हैं उसमें कैपिटल एट एंड कितना आ रहा है, तीन लाख पच्चीस हजार। इस फर्क का रीजन ये है कि जो पहले वाला कैपिटल एट एंड था वो आपके पास बिफोर एडजस्टमेंट था और ये वाला आफ्टर एडजस्टमेंट है। जो पहले वाला था वो बिफोर एडजस्टमेंट था और ये वाला जो है वो आफ्टर एडजस्टमेंट है। तो इस फर्क की वजह से इन दोनों साइड्स में फर्क आ रहा होगा।
ठीक है जी। अच्छा जी, अब हम यहाँ पे टोटल कर लेते हैं। दोनों साइड्स का टोटल जो है वो बराबर आना चाहिए। Three lakh twenty five thousand capital था, छः हज़ार रुपये का अक्रूड सैलरी है और पैंतीस हज़ार रुपये की अकाउंट पेबल की वैल्यू है। तो इक्विटी साइड यहाँ पर आ रही है three lakh sixty six thousand. Asset side को भी टोटल करते हैं, eighty five thousand plus eighty five thousand five hundred plus one lakh twenty thousand plus thirty five hundred plus seventy two thousand. तो टोटल एसेट्स यहाँ पर आ गए three lakh sixty six thousand. दोनों साइड्स जो हैं वो यहाँ पर इक्वल होनी चाहिए। ठीक है जी, तो ये कंप्लीट हमने मॉडल पेपर सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट कर लिया।